हेलो दोस्तों कैसे आप सब आज नवरात्री का चौथा दिन है जिसमें मा कुष्मांडा की पूजा होती है और मा कुष्मांडा को जो प्रसाद चड़ता है वो है मालपुए मा मालपुए से बहुत ही प्रसंद रहती है तो आज हम भी मालपुए बना के तयार करेंगे जानने इसे अच्छी से इसका बैटर तयार करना है जिस मेजर से मैंने आटा लिया था उसी मेजर्मेंट से मैंने दो कब दूद लिया है मैंने गिलास में इसे ट्रांसफर कर लिया है इसमें हम थोड़ा थोड़ा दूद डालते हुए इसे अच्छी से मिक्स करेंगे इसमें लंप पर इस्तमाल नहीं करता है। दूर से जो मालकुएं हम बनाईगें बहुत ही टेस्टी और जूसी बनके तयार होंगे। और बहुत सॉक्ट भी बनेंगे। मैंने टोटल दूद दूद इसमें एड कर लिया है। चलिए इसमें थोड़ा दूद और एड कर लेते हैं। हमारा बेटर तयार है। आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं। अगर हमें ज्यादा इसे पतला कर देंगे तो एच्छे नहीं बनेंगे। एक दम परफेक्ट हमें इसी प्रकार की इसकी तिकनेस चाहिए। चलिए अब पहले इसे हमें पांच मिन के लिए रखना इसे कवर करके रख देते हैं। और हम चासनी की तैयारी कर लेते हैं। चासनी के लिए हम एक कप ये हाफ कॉला कप है। जब में мощ की चासनी के लुटना जाएगी, युई तार की चासनी नहीं चाहिए, की चासनी चाहिए.. चासनी हमारे इंदर केशने सब्सके लिए हो dub holistic का में की च लिए कंदू हो चूके आप देख सको रहा है.. बनाना सुरू हो गया है यह देखे हमारी इत्ति चासनी तयार है बस ऐसी चासनी हमें बनाके तयार करनी है तो हात में लेने से थोड़े से छिप्चिपी से लगे देखे बस स्टेज ब अब में परेम को कर दोड़ देखरए डिया है और आप इसको से कर सकते हैं इसे पांच मिंड्न के लिए और शोसे आद आ ना मिसे शोलिई अ इस प्रकार से अर बढ़िया में सरब बड़िया और इसे हमारे हुसे यह अधर शाइब całेь इसे थीधर हट है और गली औ मालपुड़ को महिं बना है लगत परफेक्ट की बफोय व्यकैल से बनाने निस कि तो यह दिक है अगर अगर हैं doute करशी जसे हैं डाले बनारें अगराें। टाही है यह लोगा पर दोब लिह खेल कि pen को अब यह परफेक्ट मालपुए बन गए हैं इसमें मैंने टोटा पोले तीन कप दूद का इस्तमाल किया है इसे पलट लेते हैं और इसे अची से शेक लेते हैं फ्लेम को थोड़ा लो कर लेंगे और इसे शिकने देते हैं इसी तरह हम सभी मालपुए बना के तैयार कर लेंगे मालपुए सभी मालपुए हो चुके हैं यह हम निकाल लेंगे उसके बाद हम चासनी को थोड़ी सी गरम कर लेंगे चासनी हमारी हलकी सी गरम हो चुकी है अब इसमें एक एक मालपुए एड़ करेंगे और इसे अच्छी से दो मिन के लिए इसमें स्टर कर लेंगे ताकि माल मालपुए चासनी पीले और यह सॉफ्ट और जूसी बन जाए इसी तरह में इसमें से देखिए दो मीन के लिए इसे छोड़ना है मालपुए पीले अपिले देखिए कुछा जरूरा देखिर काम देखिए अबुले अगली प्रसाद में नेक्स ररिसेपी। नेक्स्ट रेसिपी में जो हम पांचवे प्रसाद के और बढ़ेंगे चलिए तब तक के लिए टेक केर बाई